लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए सल्मान का नाम बॉलिवूर्ड की कई अभिनेत्रियों से जुड़ा जिन में ज्यादतर उनकी को स्टार्स रही संगीता बिजलानी से लेकर एश्वर या राय तक इस लिस्ट में शामिल है लेकिन आपको बता दें कि सल्मान खान कभी जुही चावला के अलावा किसी और से शादी नहीं करना चाहते थे दरसल सल्मान और जुही ने कई फिल्मों में एक साथ काम किया था लेकिन इन दोनों के अपेर की खबरें कभी सामने नहीं आई लेकिन एक समय था जब सल्मान जुही से शादी करना चाहते थे और वे उनके पिता से उनका हाथ मांगने गए थे दोट सल्मान ने खुद इस बात का खुला सा एक चैट शो पर किया था सल्मान ने बताया था कि जुही बहुत स्वीट और प्यारी है मैंने उनके पापा से पूछा भी था कि क्या आप जूही की शादी मुझ से कर देंगे लेकिन उन्होंने मना कर दिया शायद मैं उन्हें पसंद नहीं आया शायद मैं उन्हें जूही के लिए फिट नहीं लगा था बता दें कि सल्मान और जूही ने कभी किसी फिल्म में लीड जोडी की भूमिका नहीं नभाई जब इस बारे में सल्मान से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जूही मेरे साथ काम नहीं करना चाहती जूही चावला का नाम किसी एक्टर के साथ नहीं जुड़ा क्यूंकि उन्होंने अपने शुरुवातिक करियर में ही जय मेहता से गुपचुप तरीके से शादी कर ली थी इन दोनों की शादी के बारे में बहुत बाद में लोगों को पता चला था सल्मान का नाम बॉलिवूड की कई अभिनेत्रियों से जुड़ा जिन में ज्यादतर उनकी को स्टार्स रही संगीता बिजलानी से लेकर एश्वर या राय तक इस लिस्ट में शामिल है लेकिन आपको बता दें कि सल्मान खान कभी जुई चावला के अलावा किसी और से शादी नहीं करना चाहते थे दरसल सल्मान और जुई ने कई फिल्मों में एक साथ काम किया था लेकिन इन दोनों के अपेर की खबरें कभी सामने नहीं आई लेकिन एक समय था जब सल्मान जूही से शादी करना चाहते थे और वे उनके पिता से उनका हाथ मांगने गए थे दॉट सल्मान ने खुद इस बात का खुला सा एक चैट शोपर किया था सल्मान ने बताया था कि जूही बहुत स्वीट और प्यारी है मैंने उनके पापा से पूछा भी था कि क्या आप जूही की शादी मुझसे कर देंगे लेकिन उन्होंने मना कर दिया शायद मैं उन्हें पसंद नहीं आया शायद मैं उन्हें जूही के लिए फिट नहीं लगा था बता दें कि सल्मान और जूही ने कभी किसी फिल्म में लीड जोडी की भूमिका नहीं नभाई जब इस बारे में सल्मान से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि जूही मेरे साथ काम नहीं करना चाहती जूही चावला का नाम किसी एक्टर के साथ नहीं जुड़ा क्यूंकि उन्होंने अपने शुरुवातिक करियर में ही जय मेहता से गुपचुप तरीके से शादी कर ली थी इन दोनों की शादी के बारे में बहुत बाद में लोगों को पता चला था